मूवी जब आधे तक देखा था ना तो उस वक्त तक लग रहा था रिव्यू में कुछ और बोलूंगा, लेकिन जब मूवी कंप्लीट करके उठा तो अभी मेरा जो भी बोलने वाला हूं, लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो और वीडियो को लाइक किए बिना जाना मत। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो इस वीडियो में आपको रिव्यू दो तरह से मिलने वाला है, एक एक मास कैसे सोचेगी इसको देख करके वो, और दूसरा क्लास ऑडियंस कैसे सोचने वाली है। मास ऑडियंस के हिसाब से अगर मैं बोलूं तो चमड़ीगिरी करोगे तो यही होगा ना बॉस, मतलब क्या है तुम लोग मतलब जहां पे देखे वहां पे चिपक गए। अब वो भले से तुम्हारी पार्टनर की फ्रेंड हो, बहन हो या कोई भी हो, बस तुम लोग तो चमड़ीगिरी करना चाहते हो। और इसी को लेकर के केजो ने कहानी बना दिया है। केजो से और उम्मीद ही क्या कर सकते हैं, अरे हाँ वो उस टाइप का बंदा है तो वो ऐसी ही कहानी बनाएगा ना। अरे रणवीर सिंह ने दीपिका को ये काम करने कैसे दे दिया, अरे यार Siddhant Chaturvedi की तो निकल पड़ी है, और ananya pandey उसको भाई ऐसे ही रोल मिलना चाहिए था। सो ये थिंकिंग होगी एक पर्टिकुलर ग्रुप की। अब जो सेकंड ग्रुप होगी उनकी थिंकिंग कुछ ऐसी होगी, wow so deep, story was so amazing, wow that was a relation man. तो ये सारी चीजें छोड़ते हैं और सीधा आते हैं मुद्दे पे। सबसे पहले बात करते हैं स्टोरी की। स्टोरी में दिखाया जाता है ananya pandey जो कि टिया है और अलीशा जो कि deepika padukone है, ये दोनों सिस्टर्स है। अब ये सिस्टर कैसी है इसका पता जो है आपको फिल्म के स्टार्टिंग के पांच मिनट में ही पता चल जाएगा कि एग्जैक्ट स्टोरी क्या है और ये जो भी चलने वाला है उसमें क्या ट्विस्ट एंड टर्न आ सकते हैं। फिर भी उसको एज अ सस्पेंस जो है क्लाइमैक्स तक खींचा गया है, जो कि ऑडियंस आसानी से देख करके समझ पाएगी कि भाई पहले क्या दिखाया गया है, दोनों का रिलेशन क्या है। अब आपको समझने में मुश्किल ये हो सकती है कि क्या deepika padukone ने जानबूझ करके रिश्ता बनाया या सच्ची में उनके बीच में कुछ ऐसा हो गया जिसके बाद से वो दोनों खुद को रोक नहीं पाए, यानी Siddhant Chaturvedi जो कि जेन का रोल प्ले कर रहे हैं। अब जेन और टिया अच्छे खासे हंसी खुशी रह रहे होते हैं, उसके बीच में जो है अचानक से एक गेट टुगेदर होता है जिसमें deepika padukone अपने पार्टनर के साथ में पहुंचती है। deepika padukone का जो पार्टनर बना है वो एक राइटर है जो कि अभी तक सक्सेस नहीं पाया और वो अपने हिस्से का बिल जो है पे नहीं कर रहा है, जो सारा कुछ जो है deepika padukone कर रही है। deepika padukone यानी अलीशा जो है वो एक तरह की ऐप डेवलपर है, वो योगा आसन करने वाला जो है ऐप डेवलप करती है जिसमें यह बताया जाता है कि भाई किस तरह से आपको करना है योगा, गलत और सही पोस्चर के ऊपर में रेड एंड ग्रीन बटन डाल देती है और उनका जो है ऐप बन जाता है। सो सिंपल ना। वहीं पे अगर जैन की बात की जाए तो भाई वो अच्छा खासा जमीन खरीद चुका है और वो देखा जाए तो एक रिच रैट है, लेकिन ये रिच रैट जो है वो कितना रियल रिच रैट है वो आपको देखना पड़ेगा इस मूवी के अंदर में, क्योंकि उसकी अमीर बनने की कहानी के पीछे में कुछ अलग स्टोरी है। तो ये कपल जब आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो वहां पे हो जाता है कपल एक्सचेंज। उसके ऐसे देखा जाए तो जैन की और एलिशा की जो है एक थिंकिंग मैच हो जाती है। अब इस मैच को जो मैं एक चीज कहूंगा कि वहां पे जो जैन है वो मेरे लिए कोई और थी और दीपिका जो अलीशा है वो मैं किसी रिलेशन में मैं था, मतलब मैं ऑलरेडी किसी और के साथ में था, लेकिन मुझे सामने से, यानी मैं किसी रिलेशन में था और मुझे सामने से जो है कोई इस तरह से उंगलीबाजी किए जा रही थी and I was stuck in that. So इसके वजह से मैं समझ सकता हूँ कि अलीशा जो है किस तरह से रिएक्ट कर रही थी और उसकी मेंटल स्टेटस क्या थी, और वहीं पे जैन एंड तक क्या करने वाला है स्पॉइलर हो जाएगा। सो, इतना ओवरव्यू काफी है। अब बात करते हैं कैरेक्टराइजेशन की। हर एक कैरेक्टर जो है बहुत ही स्मूथ लगेंगे आपको और ये जितने भी कैरेक्टर्स आपको दिखाए जाएंगे वो कैरेक्टर आपके आसपास घूमते हुए नहीं दिखेंगे। ये वो कैरेक्टर जो हर हफ्ते हर महीने फ्लाइट लेते हैं, एक शहर से दूसरे शहर, एक कंट्री से दूसरे कंट्री आना जाना करते हैं, बड़ी बड़ी चीजों पर डील कर रहे होते हैं और अपने आप को जो है ड्रिंक एंड डिनर के ऊपर में परोस देते हैं। Maybe I am wrong but that's the truth. So देखा जाए जो भी कैरेक्टर है ना वो एकदम सटीक लगेंगे, और केजो की तरफ से इस तरह का कैरेक्टर आना मतलब बाएं हाथ का खेल है। वो तो देखा जाए दिन रात ऐसे कैरेक्टर से मिलते ही रहते होंगे यार, उनके लिए मतलब एक नॉर्मल सी चीज है जिसको उन्होंने स्क्रीन पे उतारा है, लेकिन बहुत ही डिसेंसी के साथ में उतारा है। म्यूजिक जो है जहां जहां पे आता है वो काफी अच्छा लगेगा आपको, म्यूजिक एंजॉय कर सकते हो। कास्टिंग मेरे हिसाब से एकदम परफेक्ट थी, मतलब ananya pandey, deepika padukone, Siddhant Chaturvedi एकदम औसम थे। वहीं पे naseeruddin shah जो एंट्री मारते हैं और उनका जो क्लाइमेक्स में एक ओपन अप होता है, रिलेशन का जो गुब्बारा एक भरा हुआ रहता है उसके अंदर में जो भी चीजें रहती है वो जब फूटता है तो आप उनके साथ में कनेक्ट कर पाओगे अगर आप उस सिचुएशन से गुजरे हो तो। तो ओवरऑल अगर बात की जाए तो कहानी एकदम से सटल है, आपको देखने में जो है आप देखते तो जाओगे और कहीं ना कहीं आप deepika को जो है और भी ज्यादा गॉर्जियस फाइंड करोगे। और अभी मुझे समझ में आया कि kapil sharma क्यों deepika पे इतना लट्टू था। तो इन सारी चीजों को साइड में रखते हैं और आते हैं सीधा मेन सवाल पे कि क्या ये मूवी को आप अपने फैमिली के साथ में देख सकते हो? तो बिल्कुल भी नहीं देख सकते। ये ए सर्टिफाई मूवी है तो भाई आप बिल्कुल नहीं देख सकते, अकेले में जाकर के देखो। लेकिन जिस वजह से ए सर्टिफिकेट दिया गया है इस मूवी को, उसके पीछे में जो भी चीज आप सोच रहे होगे ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा। आपको स्टार्टिंग में कुछ देखने को मिलेगा, लेकिन आगे चल करके सभी चीजें जो है इमोशन पे चल रहा होता है, डायलॉग एंड सीन्स पे चल रहे होते हैं, पास्ट रिलेशन पे चल रहा होता है, जो भी प्रेजेंट है उसको पास्ट से कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही होती है। तो ये उस तरह का एडल्ट नहीं है, तो ज्यादा एक्साइटेड मत हो जाना। अब सवाल अगर ये है कि क्या ये एंटरटेनिंग है या फिर आपका टाइम वेस्ट करेगी, तो सबसे पहली बात कि अगर आपकी थॉट फिजिकल रिलेशन को सिर्फ एक फिजिकल रिलेशन जैसा ही देखना है और उसी तरह से आप सोचते हो तो ये मूवी आपके लिए ऐसा लगेगा कि आप बकवास चल रहा है। लेकिन अगर आपके लिए physical relation have some emotion और उसके साथ में कुछ अलग-अलग चीजें जुड़ी हुई होती है और क्या इंटेंशन के साथ में लोग एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, अगर उन सारी चीजों का नेक्स्ट लेवल आपको समझ में आता है तो इस मूवी को आप आसानी से समझ सकते हो। इन शॉर्ट कहूं तो ये कभी अलविदा ना कहना का एक नेक्स्ट लेवल है। कभी अलविदा ना कहना जब आए थे तो लोगों के बहुत ज्यादा एतराज थे इन सारी चीजों के ऊपर में, पर वो रियलिटी बेस पे था और ये अभी के टाइम का, अभी मॉडर्न जमाने में जो रियलिटी चल रहा है इसके ऊपर में बेस करके ये कहानी को लाया गया है। So it's a kind of Kabhi Alvida Naa Kehna part 2। That was my honest reaction for this content. यहां तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। वीडियो को लाइक करके जाना। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।